और जो आकरम है वो रेगिस्तान से आया था, वहां तो मिलता कुछ नहीं, अब जीना है ना, अब अच्छा मानो या बुरा मानो, जिन्दा रहना है और मिलता कुछ नहीं, तो या तो फिर जो बाहर से जा रहे हैं वहां व्यापार करने के लिए, उनसे कुछ मांगो, और की लोग भी छिनेंगे, साथ वाले, उनको कम हो गया तो, इसलिए सदा तयार रहो, तो एक सोल्जर जैसा स्वभाव बनाने की एक बात वहां पर बन गी, उन्होंने आकर सबको मारना शुरू किया, तो अब तक तो ये चलता था, ये इस जात का, उस जात का, उस भगवान का उपासक ये, इस भगवान का उपासक, लेकिन आप देखा जाए, तो एक कई, दो ही जाती होगी ना, एक मारने वाला, दुसरा पितने वाला, तो मारने वाला तो कह रहा है, मैं इसलाम का हूँ, मुसल्मान हूँ, पितने वाले अनेक लोग है, उनका सामुलिक नाम क्या है, हिंदू तब यह नाम लोगों में आया और गुरु नानक ने पहली बार कहा हिंदुस्थान खस्मा ना किया खुरास अंडर आया बाबर के आकर्मन के समय तब से यह लोगों के जीवन में आया आया तो चिपा गया अब उसका ही लह नहीं है वही नाम है यह परसों हमारे एक स्वेंचों काय मिलने के लिए कि आयू पच्यासी साल की सब ने हमको बताया छोटे बालक ने भी बताया बड़े नी भी बताया क्यों आये थे आपको पूछ रहे थे बहुत दिन में मिलना नहीं हुआ वगरे वगरे कौन आये थे मन्या देश्पांडे आये थे नाम माता पिता ने रखा हुआ मनोहर रह वा पालने में मनोहर सुन्दर नाम है लेकिन उसका हो गया माता-पिता के द्वारा ही मन्या और मन्या ही चला अब फ्रमे sorry 8 existence प्रतितिय वकील है सारी बात है लेकिन वह अगर कहते हम को मनोर रहा हो जिस्पांडे तो मुझे पुछना पड़ता कोन मनोर जिस्पांडे कहा कि फिर पताचल को ने को ने अब ऐसा इलाध में वह नाम ची पग गया है वही रहेगा तो हमको लगे है वो नाम, अब हमारी पैचार हो बन गई है, और पैचार इसी अर्थ में बन गई है, यहां के लोग, भारत में सब हिंदू पुर्वजो के वह उशज है, इसलिए सब हिंदू है, सब को जानना चाहिए, भारत में सब हिंदू है, यह सब कहता है, हिंदू संग संग सबको हिंदू मानता है किसी को बाहर रखता नहीं पत्रकार हमको पूछते संग की शाखा में हिंदू को प्रवेश है मुसलमानों को देंगे क्या भाशन देरे मैं कहता हूं हम केवल हिंदू को प्रवेश देते हम ब्रामनों को प्रवेश नहीं देते हरीजनों को नहीं देते जयनों को शयवूं को वैक्ष्णों को बॉद्दों को नहीं पर को नहीं चुर्भबं और थे गय oh वो कही न कही जुड़े हैं पास से या दूर से शाखा में आते हैं या नहीं आते हैं कुछ लोग हैं जो मानते तो हैं लेकिस इतने एंफटिक नहीं है या बहुत प्राउड नहीं है कुछ-कुछ लोग तो थोड़ा सा अपोलिजिटिक भी है भाई एक्सरेंट हिंदू होने वाले लोग भी हैं ऑं लिखता है वो पुबलिक लिए बोलते हैं हम लेकिन भाई एक्सरेंट हैं ऐसे भी हिंदू है और इसी पर है कि जो जानते हैं लेकिन नहीं मानते हैं कि मानेंगे तो कुछ न कुछ चला जाएगा एक बंदू मिले कि हम हमुक हमुक है लेकिन हिंदु कहलाते है तो हमको टेक्स कंसिशन नहीं मिलता हमारी संस्ता को कंसिशन नहीं मिलता इसलिए हम अलगाओ की application कर रहे हैं आप गलत फामी मत रहिएगा मैंनों को आप गलत फामी आप से नहीं होगी हमारी लेकिन हम आपका विरोज इसलिए करेंगे कि आप जो है वो भी नहीं रहेंगे अगर आप हिंदु नहीं रहेंगे यह सही बात है तब इंडियन एक्स्प्रेस के वारतार ने लिखा हुआ अनुबवे वो घर में गये मतांतरित घर में और लोटते समय बच्चे ने वहाँ नमसकर वनकम किया तो पिताज ने उसको एक तमाचा लगा तो उसने लिखा कि इट वा शॉक टुमी इसे भी हिंडू है कि जो जानते नहीं है और इसली विरोध करते हैं अब जानने में सब का ही रहे और देश का भी ही रहे तो अपना तो आवान यही है हिंडू तवा अंदोलन का सब को कि आप जानो आप हिंडू है अच्छे पक्के सचे हिंडू बनो संगडितो जा और ऐसी हिंडू शक्ति खड़ी करो कि हिंडू को की ओर तेड़ी आग करके देखने का किसी का सास नहीं होगा क्योंकि दुनिया अच्छी बातों को भी तभी मानती है जब बोलने वाले की कोई साथ हो और दुनिया में एक ही साथ चलती है आपका सक्त्य है आपका शुद्ध है आपका तरके युक्ते नहीं चलती है उसके पीछे शक्ति कितनी है यही चलता है इसलिए आपको शक्तिजम्पन होना पड़ेगा इसमें हमारा एक ही कहना है कि जो आज अपने आपको हिंदू कहते है केवल उनके संगडित होने से भी यह काम हो जाएगा बाकी लोगों की खुशामत करने की हमको जरूरत नहीं है हम इस पर्ट कहते है हम आपको यह इसलिए कह रहे है कि आप हिंदू पुर्वजो के वह उसलिए नहीं कह रहे है कि हमको अपने वोट बढ़ाने है हमको चुनाव नहीं लड़ना है हम संगड के लोग है हमको किसी को चुनाव में ख़ड़ा नहीं होना है हमको popularity की भी जरूरत नहीं है संगय साव इचित्र काम है कि इसमें popularity का भी लक्ष नहीं है लेकिन हम इसलिए बताते कि आप हिंदु पुर्वजो के वहुशजो याने हमारे खून के भाई हो आप वोटर नहीं हो हमारे लिए आप मात्र परोसी भी नहीं हो तो आपके हमारे विष्टे है और हमको याद है आप भूल गए आप याद करोगे तो आपका भला होगा देश का तो होगा योगा देश का होगा कि नहीं हम देख लेंगे हम जिनको याद है हम अपने बलबुति इस देश का भला कर लेंगे हमको जरूरत नहीं है आपको जरूरत है और आप हमारे भाई है उससे आपका भला हुआ सारी दुनिया को एक कृत्रिंता के वातावरण में जकर कर व्यत्तिकत स्वातंत्र का समाप्ति परियावरण का विनाश करने वाली जो प्रणालिया चड़ रहे है उनसे मुक्ति के लिए आप चटपटा रहना यहां पर है आपके मुक्ति आईए निरने आप कीजिए आना नहीं आना आने के लिए इंसेंट्यों नहीं है कुछ घर खड़ा करना है कुन पसे ना भागे सुखी मिलेगे आधी-आधी बाट कर खाएंगे इतना अभी वचन हम द आउखना गया है तब क्या एंगे तो आपके साथ ना आएंगे तो बीना आपके और विरोध करैंगे तो आपके बावजुद हमको जो करना हम कर रहे हैं कि किसीक विरोध में नहीं कर रहे हैं अब ये हिंदुत्व है, लेकिन इसको रखना कैसे, और इसको समझना कैसे, हिंदुत्व यही है, दूसरा कुछ नहीं है, मुसल्मानों का विरोध हिंदुत्व नहीं है, इसायों का विरोध हिंदुत्व नहीं है, किसी प्रकार की छोटी भी यूँजा, आपने तो क्यों नान इंजूरी का मैं पराथ आठा कि आयूशागी बात कर रहा हूँ अपने जैन बंदू कभी कभी जो आयूशा का अतिरेक माना जाये ऐसी बाते करते हैं वो हें इंदुत्व आए हिंदुत्व बिल्कुल नहीं हिंदुत्व यही है लेकिन ऐसा है कि इस हिंदुत्व को व्यत्त करने की जो बात है वो प्रत्यक को अपने अपने परिस्थिती में करनी पड़ती है उसको करना यही है व्यत्त अलग-अलग रूप से हो सकती है भगवान कुछनो नौका विवार यमवानाय में कर रहे हैं रुकमिने ने गहा कि सा है तो आप मेरे साथ चलिए तो कुरुष्ण ने काया कि तुम कैसी अरसिखो वरत वगरी की बाते कर रहे हो या नौका विहार अपने सब पट्टरानियों के साथ तुम जाना है तो तो ठीक है लेकि मैं जाओंगी कैसी अकेले तो यमुना से जाना है तो और खमसे कर रास्त दे दीजिए तो यमुना को रस्ता मिले तो यमुना इन रस्ता दे दीए